अक्सर जहन में कई सवाल उठते हैं। इनमें से एक सवाल है कि आखिर धरती पर पहला हिजड़ा क्यों पैदा हुआ था? तो इस बारे में महर्षि वाल्मीकि की रामायण के उत्तरकांड में बारीकी से जानकारी दी गई है। कहा जाता है कि बहुत पहले एक प्रजापति राजा करदम के इल नामक बेटा था। कहा जाता है कि इल बड़ा धर्मात्मा राजा था। एक बार वो सैनिकों के साथ जंगलों में शिकार खेलने गए। कई जानवरों का शिकार करने के बाद भी इल का मन नहीं भरा तो वो शिकार खेलते खेलते उस पहाड़ पर पहुंच गए जहां पर भगवान शिव अपनी पत्नी देवी पार्वती के साथ विहार कर रहे थे। कहा जाता है कि भोलेनाथ बाबा ने पार्वती को खुश करने के लिए खुद को स्त्री बनाया था। बताया जाता है कि जैसे ही भगवान शंकर ने स्त्री का रूप धारण किया, तभी उस पर्वत के अंदर जितने भी पेड़ पौधे और जीव जंतु थे वो सब स्त्री में बदल गए। इसलिए वन में शिकार कर रहे राजा इल और उनके साथ आए सैनिक भी स्त्री बन गए। जब राजा इल ने खुद को स्त्री के रूप में देखा तो उन्हें बहुत दुख हुआ और अब उन्हें इस बात की जानकारी हुई कि ये सब भगवान शिव की इच्छा पर हो रहा है तो वो डर गए। फिर वो भोलेनाथ की शरण में गए। इस दौरान इल शंकर जी के पास गए। शंकर जी ने कहा कि पुरुषत्व का वर की ख्वाहिश छोड़कर उन्हें जो मांगना है वो मांग सकते हैं। लेकिन राजा इल ने पुरुषत्व की ना पर भगवान शंकर से फिर कोई वर नहीं मांगा और फिर वो देवी पार्वती को खुश करने में लग गए। तब पार्वती जी ने खुश होकर राजा इल से कहा कि जिस वर की तुम मांग कर रहे हो उसके आधे भाग के दाता भगवान शंकर हैं, इसलिए मैं सिर्फ तुम्हें पुरुषत्व का आधा भाग ही दे सकती हूँ। यानी तुम आधा जीवन पुरुष बनकर जी सकते हो और आधा स्त्री के रूप में रहना होगा। फिर राजा इल ने पार्वती जी से कहा, एक महीने पुरुष के रूप में रहना चाहता हूँ और एक महीने स्त्री के तौर पर। राजा इल की इस बात को मानते हुए पार्वती जी ने कहा, जब तुम पुरुष रहोगे तो तुम्हें स्त्री जीवन का कुछ याद नहीं रहेगा, तो वहीं जब तुम स्त्री होगे तो पुरुष जीवन का याद नहीं होगा। इस तरह अब राजा एक महीने की स्त्री इला बने और पुरुष के तौर पर इल बन गए। लेकिन कहते हैं कि राजा के साथ आए सारे सैनिक स्त्री रूप में ही रहे।
कहा जाता है कि एक बार वो सैनिक इला के साथ घूमते हुए चंद्रमा के बेटे महात्मा बुद्ध के आश्रम में पहुँचे। इसी दौरान बुद्ध जी ने उन स्त्री रूपी सैनिकों से कहा था कि तुम सब किन पुरुषी पर्वत पर रहना शुरू कर दो, आगे जाकर तुम सभी स्त्रियां किन पुरुषों को प्राप्त करोगी। बुद्ध की ये बात सुनकर वो सभी स्त्री रूपी सैनिक पर्वत पर रहने लगे। Next9news रूम से श्रुति की रिपोर्ट।